Friends welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि collar waly suit की स्टिचिंग कैसे की जाती है। एक्चुअली दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि हाफ कॉलर में कॉलर कैसे लगाया जाए, जिसे हम बैन भी बोलते हैं। तो दोस्तों वो आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर आपने collar waly suit की कटिंग नहीं देखी कि collar waly suit की कटिंग कैसे होती है, तो उस video का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों टाइम को वेस्ट ना करते शुरू करते हैं आज की video, सीख लेते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स लास्ट video में मैंने आपको बताई थी इस सूट की कटिंग दो, जो कि दोस्तों एक कॉलर वाला सूट है। अब दोस्तों इसके अंदर हम बनाएंगे half collar wala gala कैसे बनाना है। ये देखिए, ये मेरे पास एक बुकरम का पीस है और दोस्तों इस बुकरम के पीस की जो मैंने चौड़ाई ली है आप देख सकते हो, ये ली है मैंने लगभग आठ सवा आठ के बीच में। अब दोस्तों इसको बिल्कुल बीचों बीच इस तरह से आपने सेंटर में से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, फोल्ड करने के बाद सबसे पहले आपको एक निशान लगाना है इस तरह से। ये देखिए, अब ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान से आपने गले की लंबाई रखनी है। तो जनरली दोस्तों जो गले की लंबाई होती है कॉलर वाले सूटों में, वैसे तो जनरली हम रखते हैं साढ़े छः इंच, लेकिन दोस्तों जब कॉलर वाला सूट होता है उसकी लंबाई रखनी पड़ती है हमें सात इंच, क्योंकि आराम से गले में पहना जाता है, क्योंकि गला बिल्कुल बंद होता है पीछे से, तो किसी का सर थोड़ा बड़ा हो तो सात इंच गला बिल्कुल ठीक रहता है। ये देखिए सात इंच पे मैंने इस तरह से निशान लगा दिया है। ये देखिए, तो कुल मिला के सात इंच का गला बनेगा और आधा इंच इसमें ऊपर मार्जिन में भी चला जाएगा। ये देखिए, तो गला लिया मैंने टोटल साढ़े सात। अब दोस्तों बिल्कुल सिंपल गला आपको बनाना है इसमें। ये देखिए, यहाँ से ले रहा हूँ मैं तीन इंच, तीन इंच इधर से, इसको बिल्कुल सीधा कर लेना है। अब दोस्तों इसमें आप अपनी मर्जी के शेप दे सकते हो, चाहे गोल गला बनाओ चाहे पान गला बनाओ। तो इसमें दोस्तों बनाऊंगा पान गला। ये देखिए बिल्कुल आसानी से इस तरह से पान गले की शेप मैंने दे दी है। अब जो मैंने निशान लगाए इस निशान पे करूंगा मैं गले की कटिंग। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो गले की कटिंग मैंने कर ली है, नॉर्मल गले की तरह कटिंग करी है, बस थोड़ा सा इसको मैंने गले को बड़ा रखा है। अब फ्रेंड्स करना क्या है, अब आपको एक लेना है कपड़ा इस तरह से, ये देखिए, और इस कपड़े पे दोस्तों इस गले को हमने जमाना है। बिल्कुल आसान है, इसको यूँ रखा है जैसे नॉर्मल गला हम बनाते हैं सेम उसी तरीके से पूरा का पूरा आपको गला बना लेना है। और गला कैसे बनता है इस सब्जेक्ट पे ऑलरेडी मैंने video बना रखी है, और जिसमें आपको आसानी से पता लग जाता है गला कैसे बनाया जाता है, गले को कैसे कपड़े पे सेट किया जाता है और गले को कैसे इसको सूट पर रख के जमाया जाता है। तो पूरा गला बनाने के बाद दोस्तों इसमें फिर मैं आपको बताऊँगा इसमें कॉलर कैसे लगाना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो आगे का गला बिल्कुल नॉर्मल गले की तरह ही बनाना है जैसे हम बनाते हैं। और फ्रेंड्स गला बनाने के बाद अब आपको क्या करना है, ये देखिए इसका जो बैक वाला पार्ट है इसको उठाना है और ये देखिए इसको रखना है सीधा, ये उल्टे की तरफ निशान लग रहा है और आपको इसको रखना है इस तरह से सीधा। इसको सीधा रखने के बाद फ्रेंड्स ये जो हमने गला बनाया था, अब इसको गले को हमने इसका साथ रखते हुए इसका शोल्डर जोड़ना है। और शोल्डर जोड़ना बिल्कुल आसान है। ये देखिए आपको करना कुछ नहीं है, आपको यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है, ये देखिए, और यहाँ से सिलाई स्टार्ट करते हुए आपको इस तरह से आधा इंच का मार्जिन देते हुए इस सिलाई को यहीं से निकाल देना है, या फिर आप सीधी भी लेकर आ सकते हो। और इसी प्रकार से इस तरफ से बराबर रखना है आपको, जिधर आपका ये शोल्डर वाली जगह है, और यहाँ से इसको जोड़ते हुए आपको इसको इस तरह सीधी सिलाई लगानी है। तो दोस्तों इस सिलाई लगाने के बाद फिर हम इसकी काटेंगे कॉलर, जिसको हम बैंड भी बोलते हैं। तो दोस्तों पहले मैं सिलाई लगा लेता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसमें तीरे की सिलाई जो है वो मैंने लगा ली है। तीरे की सिलाई लगाने के बाद दोस्तों इसको मैं आपको थोड़ा सीधा करके दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरह से ये सीधा हो जाता है। अब बात करते हैं इसमें जो बैन लगानी है वो कैसे हमने लगानी है। तो दोस्तों बैन लगाने के लिए आपको करना है क्या, ये जो जॉइंट वाली जगह है यहाँ से आपको लेना है देखिए ढाई इंच, ढाई इंच इधर से नीचे लेना है और ढाई इंच आपको इधर से नीचे लेना है। और ये देखिए जो ढाई इंच का जो मैंने निशान लगाया है ये आपका निशान यहाँ पर है चौक से। अब दोस्तों इस तरह से इस ढाई इंच वाले निशान को आपको पकड़ना है और ये देखिए इसका सेंटर से सेंटर मिलाते हुए आपको बिल्कुल बीचों बीच पीछे एक लगा लेना है कट। ये देखिए यहाँ पे कट लगा लेना है और इस कट से अब आपको दोस्तों नापना है ये टोटल कितना आ रहा है। जनरली जो हमारी बैन होती है वो ढाई इंच तक ही लगती है। तो फ्रेंड्स इस जो जॉइंट है इस जॉइंट से ढाई इंच इधर से और ढाई इंच आपको इधर से निशान लगा लेना है। जनरली जो हमारी बैन होती है ढाई इंच तक नीचे ही लगती है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पीछे सेंटर से आपको ये देखिए ढाई इंच कहाँ पर आ रहा है, ये ढाई इंच आपका आ रहा है यहाँ तक। तो टोटल जो दोस्तों इस हिसाब से जो बैन की जो लंबाई आ रही है वो आ रही है लगभग आप देखिए छः इंच। तो छः पर आपने जैसे यहाँ पर निशान लगा लिया है तो छः दूनी बारह, यानी कि टोटल जो बैन बनेगी वो बनेगी हमारी बारह इंच की। अब दोस्तों बैन जो है वो बनाऊंगा मैं पेस्टिंग से। ये देखिए ये मेरे पास एक पेस्टिंग का पीस है और पेस्टिंग से जब भी आप बैन बनाते हो तो बहुत फिनिशिंग से बनती है। इसको आपने इस तरह से कर लेना है डबल। डबल करने के बाद फ्रेंड्स आपको सीधा एक निशान लगाना है और बैन की जो चौड़ाई रखनी है फ्रेंड्स वो लेनी है हमने सवा इंच। ये देखिए अब बात करते हैं दोस्तों बैन की कटिंग करनी कैसे है। बैन हमारी है वो है टोटल बारह इंच की, बारह का आधा होता है छः, तो आपको छः इंच पे इस तरह से निशान लगाना है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखनी, बैन कभी भी आपने सीधी नहीं काटनी। बैन की जो कटिंग वो करनी कैसे आपको, ये जो सीधा निशान लगाया है इस सीधे निशान से आपको ऊपर की तरफ कम से कम एक इंच ऊपर, ये देखिए कम से कम बता रहा हूँ दोस्तों मैं, एक इंच ऊपर आपको इसमें घुमाव देना है। और घुमाव देना कैसे, ये देखिए ये जो बैन जो होगी हमारी यहाँ तक तो तीन इंच तक बिल्कुल सीधी आएगी। उसके बाद आपको इसको हल्का हल्का घुमाते हुए ये देखिए इस तरह से घुमाव देना है। अब आपको इस जगह से जो घुमाव दिया है आपको सवा इंच का निशान लगाना है, क्योंकि बैन जो है हमारी सवा इंच की है। ये देखिए और इधर से तो ये ऑलरेडी सवा इंच है ही, इसको इस तरह से इसमें मिलाना गोलाई में। कुल मिला के बात यह है कि दोस्तों जो बैन होती है हमारी वो कभी भी सीधी नहीं लगानी होती, हमें उसको घुमाव देना होता है, क्योंकि गर्दन की शेप भी हमारी गोलाई में होती है। तो इस तरह से बैन भी आपको गोलाई में ही लेनी है, उससे क्या कि बैन की जो शेप है बिल्कुल बढ़िया बैठती है। अब बात करते हैं कि बैन है कितनी टोटल, छः इंच की। तो इस तरह से इसको गोलाई में आपको नापना है। ये देखिए इसकी जो गोलाई है इस तरह से आ रही है छः इंच यहाँ पर, ये देखिए। तो इसको इस तरह सीधा कर लें। अब मैं करूँगा बैन की कटिंग, देखें कैसे।
तो फ्रेंड्स, ये जो मैंने निशान लगाया है, यहाँ तक हमारी बैन तैयार रखनी है हमने। तो इसके लिए आपको यहाँ से देखिए, आप करेंगे गोलाई, इसको मैं पकड़ा और हल्की हल्की यहाँ से गोलाई दे दी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से जो है हमारी जो बैन है हल्की सी गोलाई में कट चुकी है। अब इस बैन को हमने चिपकाना है कपड़े के ऊपर। तो दोस्तों, ये जो बैन होती है इसमें एक तरफ चिपकी होती है गोंद, और जो गोंद वाली जगह होती है वो होती है शाइनिंग वाली। तो दोस्तों, इसको आपने इस तरह से रखना है, ये देखिए, और इस तरह से रखते हुए अब इसको आपको चिपका देना है, ये देखें। दोस्तों, जब आप इस तरह से इसको चिपका लेते हो, चिपकाने के बाद अब आपको करना है क्या है, इस सारे आगे वाले जो कपड़े हैं इसको आपको कर लेना है इस तरह से, ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर कटिंग। तो फ्रेंड्स, जब आप इस तरह से इसकी कटिंग कर लेते हो उसके बाद अब आपको करना क्या है, ये देखिए इस बैन को इस तरह रख लेना है, या फिर आप चाहो तो इसको भी अलग कर सकते हो। ये देखिए इसको आपने इस तरह से गोलाई में अलग कर लेना है। अब ये जो हमारी बैन है दोस्तों, अब ये जो बचा हुआ कपड़ा है इसके ऊपर आप इसको यूँ रख लें। अब आपको बिल्कुल आसानी से एक सिलाई लगानी इस जगह से। सिलाई लगाते समय ध्यान रखना है, जो आप सिलाई लगाओगे पेस्टिंग के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए, सिलाई आपकी बिल्कुल जड़ में आनी चाहिए। आपको यहाँ से सिलाई शुरू करनी है और इधर सिलाई आपको निकाल देनी है, बिल्कुल जड़ में इसकी सिलाई लगानी है। और सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर मैं बताऊँगा इसमें अगला प्रोसीजर क्या है। तो दोस्तों, ये सिलाई मैंने यहाँ से स्टार्ट करी थी और यहाँ से सिलाई को मैंने निकाल दिया है। अब आपको करना क्या है, अब आपको इस तरह से कटिंग करनी है। देखिए इस तरफ जो एक्स्ट्रा कपड़ा है दोस्तों, यह जो बैन आ रही है हमारी, इस बैन से आपको लगभग आधा इंच कपड़ा जो है एक्स्ट्रा रख के ही कटिंग करनी है। ये देखिए ये बैन है जो, इस बैन से आपको लगभग आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा करना है, ये देखिए। अब फ्रेंड्स, इस बैन को हम करेंगे सीधा, लेकिन सीधा करने से पहले आपको यहाँ पर लगाने होंगे कट, क्योंकि दोस्तों जिधर गोलाई होती है, गोलाई वाली जगह से क्या है, बैन को जब सीधे करते हैं तो अच्छी तरह से उसकी प्रॉपर शेप बन जाए, इसलिए यहाँ पर आपको हल्के हल्के से कट लगाने पड़ते हैं। और कट लगाने के बाद दोस्तों इस तरह से बैन को करना है सीधा। ये देखिए जब आपकी बैन इस तरह सीधी हो जाए तो थोड़ी सी इस पर आप कर लें प्रेस। तो दोस्तों प्रेस से क्या है कि ये जो कपड़ा होता है ये वाला, ये सारा कपड़ा पीछे की तरफ सेट हो जाता है। प्रेस ना भी करो तो आप इसमें नाखून से भी प्रेस कर सकते हो, लेकिन प्रेस का, प्रेस का जो ऑप्शन है सबसे बेस्ट है। ये देखिए ये सारा कपड़ा आपका इस तरह से बढ़िया तरीके से ये नीचे की तरफ दब जाता है। अब दोस्तों ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने लिया था इसको आपने इसी तरह से ये देखिए फोल्ड कर लेना है। इसके साथ साथ ये देखिए कैसे इसको मैं फोल्ड करूँगा। तो फ्रेंड्स, इस कपड़े को जो मैंने फोल्ड किया है, अब आपको करना क्या है, ये जो मैंने एक तरफ एक बार तो फोल्ड कर दिया है, अब आपको एक बार खुद फोल्ड करना पड़ेगा इस तरह से, ये देखिए, और आपको लगानी होगी इस तरह से सिलाई। और ये सिलाई लगेगी कैसे, आइए दिखाता हूँ आपको मशीन पर। तो दोस्तों सिलाई को लगाना कैसे, ये देखिए, अब इस कपड़े को आपने इस तरह से फोल्ड कर लेना है अंदर की तरफ और यहाँ पे लगा लेनी है सिलाई, ये देखें।
दोस्तों इस तरह सिलाई लगाने के बाद जो भी आपका ये एक्स्ट्रा कपड़ा है या फिर एक्स्ट्रा धागा इसकी आप कर लें कटिंग। अब दोस्तों इस तरह से देखिए बैन हमारी तैयार है। अब बैन को लगाना कैसे ये मैं आपको समझाऊंगा काउंटर पर। तो दोस्तों ये देखिए जब आप इस तरह से बैन बना लेते हो, आपको बैन को इस तरह से करना है फोल्ड, और फोल्ड करने के बाद आपको यहाँ पर बिल्कुल एक निशान लगाना होगा सेंटर में। अब दोस्तों ये सेंटर का निशान लगाने के बाद बैन को रखना है आपने इस तरह से। पीछे ऑलरेडी हमने ये देखिए कट लगा रखा है, यानी कि इसका ये सेंटर है। अब आपको ये जो पीछे वाला जो कपड़ा था इसको काटना नहीं था, इसको आपने ऐसे कैसे फोल्ड करके इसके ऊपर ये इस तरह सेंटर सेंटर मिलाते हुए अब आपको दोस्तों सिलाई स्टार्ट करनी है इस पॉइंट से। सिलाई आपको यहाँ से लगानी है और इस सिलाई को यहाँ से लाते हुए कपड़े को अंदर फोल्ड करते हुए जहाँ तक ये हमारा ढाई इंच का निशान हमने लिया था वहाँ तक ये देखिए बैंड फिक्स आ रही है और इस तरह से लगा लेना। ये लगा सिलाई लगेगी कैसे, आइए दिखाता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों बैन ली थी टोटल मैंने सवा इंच की, लेकिन दोस्तों जब इसको मैं इस तरह से सिलाई लगाऊंगा तो बैन आपकी रह जाएगी एक इंच की। तो दोस्तों आप चाहें बैन थोड़ी बड़ी चाहते हो तो आप डेढ़ इंच की बैन भी ले सकते हो। तो ये देखिए इसको मैंने इस तरह से फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद ये सेंटर पॉइंट मैंने मिलाते हुए अब यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है। और दोस्तों ये सिलाई देखिए लगेगी कैसे, ये देखिए बिल्कुल आसानी से जो है ये आपकी बैन इसके बिल्कुल पास आ गई है बिल्कुल, और एकदम एक एक चीज़ इसकी बिल्कुल बराबर है। सिलाई लगाते समय बैन की आप ये जो दूरी है इस पर चाहें तो पहले मार्क लगा सकते हैं ताकि बैन आपकी छोटी बड़ी ना हो। अब फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ तक मैंने सिलाई लगा ली थी। अब ये जो धागे मैं काट रहा हूँ, अब आपको करना क्या है, अब इसी प्रकार से ये जो बैन है मैंने पीछे सेंटर से स्टार्ट की थी और अब इस बैन को दोस्तों मैं स्टार्ट करूँगा इस आगे वाले पॉइंट से। तो आपको करना क्या है, अब इस तरह से ये देखिए यहाँ से इसको नाप के लेकर आएँ और इसी प्रकार से ये देखिए ये जो आपका निशान था ढाई इंच वाला आपको दिख रहा होगा, यहीं से आपकी जो बैन स्टार्ट हो जाएगी। मार्जिन को अंदर की तरफ फोल्ड करें। दोस्तों अब इसको मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा इसका लुक काउंटर के ऊपर। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस कॉलर वाले जो हमने गला बनाया है, कॉलर वाले गले का फाइनल लुक देखिए केवल एक सिलाई में ही मैंने बैन लगा ली है और इसमें कोई भी कहीं पर झोल आपको नहीं मिलेगा। इसका मैं थोड़ा सा आपको अंदर से भी लुक दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों इस तरह से केवल एक सिलाई में आप बैन लगा सकते हो। रही बात इस कपड़े की, इस पर चाहें तो आप बाद में तुरपाई भी कर सकते हो ताकि ये बिल्कुल यहाँ से उठे नहीं। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से पेस्टिंग की मदद से ये देखिए कितना ज़बरदस्त इसके अंदर फिनिशिंग है और आसानी से इस तरह से ये जो है कॉलर वाला सूट बना सकते हो। जब ये पूरा सूट बन जाएगा दोस्तों, पहनने के बाद बहुत ही ज़बरदस्त इसके अंदर फिनिशिंग आएगी और पहना हुआ भी बहुत अच्छा लगेगा। दोस्तों पीछे से कलर इस तरह से आपका खड़ा हुआ रहेगा, बहुत ही गजब जिस तरह हिसाब से इसकी मैंने गोलाई के हिसाब से कटिंग करी है बैन की। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप भी बनाओगे तो बहुत ही अच्छा और सुंदर ये जो है आपका गला बन जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की video जिसमें मैंने आपको collar wala gala बनाने का बताया है कि हाफ कॉलर कैसे बनाया जाता है। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.